गायत्री महामंत्र एक बार मेरे साथ दोहराओ। ओम भूर्भुवः स्वः तस्य वितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। बात चल रही है आत्मनिर्माण की। व्यक्ति की उम्र कितनी है? शरीर की उम्र शरीर की होती है, व्यक्ति की नहीं होती। आध्यात्मिक क्षेत्र में जो व्यक्ति जितना बड़ा होता है वो व्यक्ति उतना ही समाज में उम्रदार होता है। चतुर माली की तरह से हमें अपने जीवन के बारे में देखना होगा। जो भी काट छांट करनी है वो दुनिया में नहीं, अपने में करनी है। अगर वो काट छांट हम अपने में कर लें तो दुनिया में अपने आप हो जाएंगी। दुनिया में करने की आवश्यकता नहीं है, दुनिया अपने आप बदल जाएगी। छाया को पीटने से, लकीर को पीटने से छाया का शरीर नहीं मरता है और लकीर को पीटने से सांप नहीं मरता है। बुराई अपने में होती है, दिखाई दूसरे में देती है। अब बुराई को जो आपको दिख रही है उसको दूसरे में मत देखिए, अपने में देखिए। और चतुर माली की तरह से अपनी काट छांट करिए। जितनी आप अपनी काट छांट करेंगे उतने ही आप आगे बढ़ते हुए चले जाएंगे। मैं फिर से कह रहा हूं, समय सदा रहा है और सदा रहेगा। भूत अनुभव है, भविष्य सपना है। भूत अनुभव है और भविष्य सपना है, परंतु जो कुछ भी है वो सब वर्तमान है।
समय कभी नहीं बदलता है। समय तो जैसा अब है ऐसा ही हमेशा रहता है, परंतु परिवर्तन आता है तो वो भौतिक संसार में आता है, आत्मा में कोई परिवर्तन नहीं आता है। बदलना है तो मुझे बदलना है, मेरे से कुछ नहीं बदला जाएगा। सब प्राकृतिक है, सब प्रकृति के द्वारा पैदा किया गया है, मैं किसी को नहीं बदल सकता। इसलिए परम पूज्य गुरुदेव ने कहा है, मैं बदलूंगा तो दुनिया बदलेगी। इसलिए मुझे अपने आप को बदलना है, किसी और को नहीं बदलना है। परिवर्तन की बात कह रहा हूं। पेड़ पौधों की कटाई छटाई करनी पड़ती है, वस्त्रों की धुलाई करनी पड़ती है, बगीचे की सफाई करनी पड़ती है, खेत खलिहान की सफाई करनी पड़ती है, खाना खाने के बाद बर्तनों की मजाई करनी पड़ती है। अपने ही झूठे बर्तन में खुद खाना नहीं फिर खाया जा सकता। अपना ही झूठा हो और एक बार खा करके हटा दिया तो दोबारा खाने के लिए उस बर्तन को धोना पड़ता है। ऐसे ही अपनी भी सफाई करनी पड़ती है। आत्मबोध साधना, तत्वबोध साधना, आत्मबोध साधना के लिए तत्वबोध साधना करनी पड़ती है। कल तक हम क्या थे और आज हम क्या हैं, कल तक हम क्या थे और आज हम क्या हैं, और कल हमें क्या होना चाहिए, ये निर्णय खुद लेना पड़ता है। उसी अवस्था में पड़े रहने वाली अवस्था को जिसमें है उसको परिवर्तन नहीं, उसको विनाश कहते हैं। हमें अपने आप को ऊंचा उठाना चाहिए, बस ये सोच बनानी चाहिए। कौन क्या कर रहा है इस बात को नहीं, अगर कोई कुछ कर रहा है तो अच्छा देखिए, कौन क्या अच्छा कर रहा है और मैं क्या अच्छा नहीं कर रहा, बस इस बात को देखिए, इसके अलावा कुछ मत देखिए।
जीवन को संतुलित, सफल, समुन्नत, परिष्कृत करना हो तो परिवर्तन लाना ही होता है, स्वतः नहीं होता है। जो जिंदगी को ऐसे ही राम नाम पर छोड़ दे, वो भगवान भरोसे अपने आप को छोड़ता है, परंतु याद रखना पाता कुछ नहीं है, पाता कुछ नहीं है। परंतु जो आत्मा के भरोसे रह करके अपना निर्माण करता है, विनिर्मित करता है अपने आप को, वही उस परम अवस्था की तरफ बढ़ता है। मैं फिर से कह रहा हूं, बार बार कह रहा हूं, पत्तों पर पानी छिड़कने से पत्ते हरे नहीं होंगे। पत्तों पर पानी छिड़कने से पत्ते पेड़ हरा नहीं होगा। इसलिए अपनी मूल को सींचना पड़ेगा। आत्मनिर्माण के लिए अपने मूल को सींचना पड़ेगा, और कोई रास्ता नहीं है। मैंने कहा था, पेड़ के आकार को देख करके जड़ों का पता लगाया जा सकता है। पेड़ पर हरियाली और बाहर को देख करके उसके जीवन का पता लगाया जा सकता है। इसलिए उस पते को लगाने के लिए, और किसी का नहीं, अपने पते को लगाने के लिए हमें अपने जीवन को अपने से अलग रख करके अपने आप को देखना होगा। इसी को तत्वबोध कहते हैं, तत्वबोध। और तत्वबोध ही, मैंने जैसे कहा, उपासना, साधना और आराधना। उपासना गुणों की की जाती है, नजदीक बैठने को उपासना कहते हैं। आप किसी के नजदीक बैठते हैं तो उसके बारे में जानकारियां स्पष्ट होने लग जाती हैं। ऐसे ही गुणों के नजदीक बैठने से गुण स्पष्ट होने लग जाते हैं, अपने गुण जगने लग जाते हैं। उनके स्पर्श से, उनके सानिध्य से, उनके नजदीक बैठने से अपने गुणों के अंदर परिवर्तन आना शुरू हो जाता है।
परिवर्तन जब व्यवहार में उतरता है तो साधना बनती है, और जब आदत बन जाती है तो व्यवहार बनता है। इसी को उपासना, साधना और आराधना का नाम दिया गया है। आत्मबोध से शुरू होगी, आत्मबोध से साधना शुरू होगी। पहले तत्वबोध करना होगा, उसको उपासना कहा गया है। तत्वबोध, मैं कल कैसा था और आज मुझे कैसा बनना है, आज अपने में मुझे कितना निखार लेकर के आना है, इसी बात पर यह टिका हुआ है जीवन। मैंने कहा है जीवन को उम्र से मत तोल लेना। चालीस साल का आदमी अगर बच्चों की तरह लड़ाई करता है तो वो चार साल का है, चालीस साल का नहीं है। फिर से कह रहा हूं, अगर चालीस साल का आदमी है और उस पर समझदारी, मैच्योरिटी नहीं आई, समझदारी नहीं आई, तो वो चार साल का है। बड़ा कौन है? जिसमें जितनी समझदारी आएगी। गुरुदेव ने इसके चार चरण बताए हैं: ईमानदारी, समझदारी, जिम्मेदारी और बहादुरी। जो अपने प्रति ईमानदार है, यहां से शुरुआत होगी। जब आपकी ईमानदारी, अपने प्रति ईमानदारी पकने लग जाएगी तो आप जिम्मेदार बन जाएंगे। आज दिक्कत यही है कि आदमी किसी तरह की जिम्मेदारी उठाने के लिए तैयार नहीं है, किसी भी तरह की जिम्मेदारी उठाने के लिए तैयार नहीं है। ये उसकी कमजोरी है। अगर आदमी मजबूत बनना चाहता है तो उस वजन को उठाए। याद रखना, पदार्थ का, मिट्टी का, इनका बोझ नहीं होता है। व्यक्ति पर जो बोझ होता है वो जिम्मेदारी का बोझ होता है, और जिम्मेदारी में सबसे पहली जिम्मेदारी अपनी है। जो अपनी ही जिम्मेदारी को नहीं उठाएगा वो दूसरे कैसे उठाएगा? दूसरा तो उसको बोझ लगेगा, दूसरा तो उसको बोझ लगेगा। और कहां तक बोझ लगेगा? कई बार व्यक्ति मन ही मन सोचता है, झंझट पैदा कर लिया अपने लिए, फंस गया मैं, कैसे मेरा पीछा छूटेगा।
नहीं, जो ज़िम्मेदारी आप पर समय के अनुसार आई है, जो भी ज़िम्मेदारी हो, उसको आपको निभाना पड़ेगा। ज़िम्मेदारी को निभाएँगे तो परिपक्वता, समुन्नत, सफल, परिष्कृत आपका स्वरूप अनायास ही होने लग जाएगा और आपका निर्माण होने लग जाएगा। जिम्मेदार बनाइए आप अपने आप को। अरे अपनी अंतरात्मा की ज़िम्मेदारी नहीं लेंगे क्या? पहली ज़िम्मेदारी तो अपनी अंतरात्मा की है, जो उसने जीव के रूप में, बुद्धि के रूप, जीव के रूप में आपको दी है, परंतु सापूर्ति के लिए बुद्धि और मन शरीर आपको दिया है और शरीर को संसार, परिवार, संसार, समाज सब कुछ दिया है। आपको अपना तत्वबोध का ज्ञान करना पड़ेगा, वहाँ से आपको अपनी ज़िम्मेदारी को शुरू करना पड़ेगा। देवता, मंत्र, सिद्ध पुरुष, जितनी भी समर्थ सत्ताएँ हैं, जिसे जो वरदान मिले हैं, वो उन वरदानों के सहारे अपने जीवन को जीते हैं। मैं फिर से पूछता हूँ, आप बहुत एकाग्र होकर के गहन चिंतन अपना करिए, क्या ईश्वर के अनुदान वरदान आपके पास नहीं है? आप कितना उनका फ़ायदा उठा रहे हैं, उनका कितना प्रयोग कर रहे हैं? अरे जब रस्सी करत करत अभ्यास के जड़मती होत सुजान, रसरी आवत जात तर जात पर सिर पर पड़े निशान। यानी कि रस्सी कितनी कमज़ोर है, परंतु सिल्ली को भी घिस देती है, पत्थर को भी घिस देती है। आप वो चीज़ हैं, आप अपने आप को पहचानिए, यही तत्वबोध है। मैं फिर से कह रहा हूँ, पूजा पाठ के सहारे किसी को अनुदान वरदान मिल गए हो तो मैं नहीं जानता और मानता भी नहीं हूँ, मानता भी नहीं हूँ और जानता भी नहीं हूँ। परंतु कर्म के सहारे, उपासना के सहारे, तत्व आत्मबोध साधना के सहारे किसी को अनुदान वरदान रिद्धि सिद्धि ना मिली हो तो मानता नहीं हूँ, नहीं मानूँगा।
इसलिए तत्वबोध से अपनी बात को शुरू करना पड़ेगा। बसंत पंचमी आ रही है, अनुष्ठान शुरू होने वाला है, दो ही दिन बचे हैं, इसलिए तैयारी कर लीजिए। अपने साथ न्याय करिए, अपने साथ न्याय करिए। मैं बड़ी ईमानदारी से कह रहा हूं, जब व्यक्ति का आखिरी समय आता है तो सारे रिश्ते छुटाई देते दिखते हैं, छुटते हुए दिखते हैं, भागते हुए दिखते हैं। कैसे? जब पेड़ का अंतिम समय आना शुरू होता तो पत्ते पहले से पीले पड़ करके झड़ने लग जाते हैं, फिर कोई साथ नहीं देता है। याद रखना, मैं वैराग्य की भावना पैदा करना चाहता हूं, भगोड़ा नहीं बनाना चाहता। आपने शादी की है, आपने जिम्मेदारी को लिया है, आपने बच्चे पैदा किए हैं, आपने जिम्मेदारी को लिया है, आपने अपने परिवार को पालने के लिए कोई व्यापार किया है, नौकरी किया है, तो आपने जिम्मेदारी को लिया है। पर ईमानदार कितने हैं? ईमानदार कितने हैं? चिंतन से चरित्र बनता है, चिंतन से चरित्र बनता है। अपने चरित्र का निर्माण कितना किया है? याद रखना, जिसको वरदान मिले हैं उसको अनुदान मिले हैं, जिसको वरदान मिले हैं उसको अनुदान भी मिले हैं, और अनुदान देवता ने आपको प्रसन्न होकर के दिए हैं। देवता ने अनुदान अपने प्रसन्न होकर के आपको दिए हैं। अब देवता को प्रसन्न करना पड़ेगा। और याद रखना, मैं नहीं कह रहा हूं, दूसरे देवताओं पर भरोसा मत करना, पर इस जीवन पर भरोसा करना, इस जीवन पर भरोसा करना। जो आप पाना चाहते हैं वो किसी बाहर के देवता से मिल जाए, सहयोग मिल जाए, ठीक है, परंतु जीवन देवता जरूर आपको देगा। आवश्यकता इस बात की है कि जीवन देवता की स्थिति को समझिए। वो तो बोझ के तले दबा पड़ा हुआ है, जो हमारे कर्मों के बोझ हैं, जो हमारे पापों के बोझ हैं, उसके नीचे हमारा जीवन रूपी देवता दबा हुआ पड़ा हुआ है। यही राख है जीवन के ऊपर, आत्मा के ऊपर यही राख है। इसलिए निखार उसमें अपने जीवन में लाना पड़ेगा और निश्चित रूप से जानना, अगर राख हटेगी तो चमक, अग्नि की गर्मी निकलेगी ही निकलेगी, उसे कोई नहीं रोक सकता, कोई नहीं रोक सकता। जीवन आपका है, आपके वशीभूत है, आप चाहे अपना जैसा मर्जी प्रयोग कर सकते हैं। अगर साधक को व्यक्तिगत उत्कृष्टता, शक्ति शक्ति चाहिए तो एक चुंबकत्व अपने अंदर पैदा करना पड़ेगा, एक चुंबकत्व अपने अंदर पैदा करना पड़ेगा। आपकी प्रार्थना में इतनी शक्ति पैदा हो जाए कि आपके ऊपर देवता के अनुदान अपने आप बरसने लगे। सब कुछ इस दुनिया के अंदर है। कल एक बिटिया बड़ोदरा से मेरे से बात कर रही थी, अपनी दिक्कतों को बता रही थी। मैं पूछता हूं, जितनी दिक्कतें हैं उससे दस गुना ज्यादा भगवान अच्छा कर दे, अच्छा ही नहीं कर दे, लेवल पर ही नहीं ले आए, दस गुना और ज्यादा दे दे, तो उसका अपना नहीं होगा। अपना नहीं होगा तो जो अनुदान मिले हैं वो उसका फायदा नहीं और बुरा कर जाएंगे। दुनिया घास के तिनके से लगा करके इंसान तक सबकी है, जितने भी शरीर में जीवधारी हैं उन सबके लिए इस दुनिया है, धरती है। अपनी अपनी इच्छा से सब विचरण करते हैं।
जाकी रही भावना जैसी, प्रभु मूरत देखी तिन तैसी। सब कुछ अपने पर टिका हुआ है। अगर अपने दुखों को मिटाना चाहते हैं तो अपनी कमजोरियों को मिटाना चाहेंगे, मिटाना पड़ेगा। कल एक कार्यकर्ता मेरे से बात कर रहे थे, बात चल रही थी, पुण्य क्या है और पाप क्या है। पुण्य क्या है और पाप क्या है। तो हम एक निर्णय पर आए, जिसको याद रखा जाए, जो याद में उतर करके आ जाए, जो बार बार इच्छा प्रकट करे या पीड़ा दे, वो पाप है। और जिसको करके भूल जाए, जिसको याद रखने की आवश्यकता ही महसूस ना हो, उसको पुण्य कहते हैं। अब जरा अपने आप को टटोल करके देखिए, अपनी स्मृति में घुस करके देखिए, अपने चिंतन को टटोल करके देखिए। आप जप करने बैठते हैं, चिंतन में तरह तरह के विचार आने शुरू होते हैं। ढूंढिए उनको, गहन चिंतन करिए। मैंने अभी कहा था, जीवन को सफल, उत्कृष्ट, परिष्कृत, अनायास नहीं बनाया जा सकता। अगर बनाना है तो गहन चिंतन आपको करना पड़ेगा। जो आपकी स्मृति में चल रहा है, जो विचार अनायास ही उमड़ घुमड़ रहे हैं, जिनको जानबूझ करके आप याद कर रहे हैं, अपने मन से लगा रहे हैं, वो पाप है। कपड़ा धुलता है तो सफाई में चमक अपने आप आ जाती है। साफ चीज में चमक अपने आप आ जाती है। कमरे की फर्श की सफाई करते हैं, सामान को व्यवस्थित लगाते हैं तो मन को बड़ा अच्छा लगता है।
कहीं से लाना नहीं पड़ता है, मन को अच्छा अपने आप लगता है। इसलिए क्या करना पड़ेगा? अपने आप को परिष्कृत करना पड़ेगा। अगर हम अपने आप को अच्छा कर रहे हैं तो किसी पर एहसान उपकार नहीं कर रहे हैं, अपने पर कर रहे हैं। अपना अच्छा आपको करना पड़ेगा, तभी आप दुनिया में अच्छाई को देख सकेंगे। दुनिया बहुत अच्छी है, पर मेरी दुनिया मैंने खराब करके रखी हुई है। मेरे ही कारण मेरी दुनिया गंदी है, मानना पड़ेगा। देव अनुग्रह की बात कर रहे हैं, देवताओं के वरदान अनुदान ऐसे नहीं बरसते हैं। पात्रता होनी चाहिए, प्रगति होनी चाहिए। किसी भी दिशा में बढ़ने के लिए मनुष्य को अपने व्यक्तित्व के साथ अविच्छिन्न रूप से जुड़ी हुई अपनी साधनाओं को, गुणों को क्रियाशील करना पड़ता है। उद्गम का स्रोत आपके अंदर है, बाहर नहीं है। आप में उचंग आनी चाहिए, आप में जुनून आना चाहिए, आप में जोश आना चाहिए, मैं ये कर सकता हूं। अगर ये हिम्मत आपकी अंदर से जगती है तो इसी को व्रत कहते हैं। मैं ये कर सकता हूं। अगर ये हिम्मत अंदर से आती है तो आपका जोश जग रहा है, आपकी हिम्मत जग रही है, आपकी अंतर चेतना कह रही है आप ये कर सकते हैं, तो कर ले। जिम्मेदारी नहीं लेना चाहते, बचते हैं, बचते हैं तो ना सहयोग कर पाओगे। अरे भोग के, लोभ के, काम के, क्रोध के कार्य तो आप कर लेंगे। तो मैं पूछ रहा हूं, आपकी उम्र कितनी है? जितनी मैच्योरिटी आपके अंदर है। सीधा सा सवाल है, सीधा सा जवाब है। जितनी परिपक्वता, मैच्योरिटी आपके अंदर है, उतनी आपकी उम्र है।
व्यक्ति शरीर से, साधन से, वैभव से, इनसे बड़ा नहीं होता है। अगर व्यक्ति बड़ा होता है तो आत्मभाव से बड़ा होता है। आत्मभाव, आत्मीयता, आत्मभाव उससे बड़ा होता है। बड़ा बनने का प्रयास करिए, बड़ा बनने का प्रयास करिए। ये बेटा कनिष्का सिंह लिख रही है मदर्स डे। बेटी ये तो दुनिया में आते जाते रहते आया है तो शाम तक चला भी जाएगा। हाँ, ये जो लिखा है ये ठीक है, ये जो लिखा है ये ठीक है। चेंज, चेंज, परिवर्तन, परिवर्तन, परिवर्तन। बेटा जहां से ममता मिले वो ही मां, और मां का अगर सच्चा स्वरूप देखना है, लाडली मैं अंदर से कह रहा हूं, मां का स्वरूप सच्चा अगर देखना है तो मां वही है जो ये कहती है मैं बच्चे को ये बनाऊंगी, ये बनाऊंगी, ये बनाऊंगी, बस एक ही धुन सवार रहती है। जो आपके लिए निर्माण की बात करे, जो आपके लिए सपना देखे। बेटा मैं पूछ रहा हूं, मेरा सवाल है, सबसे सवाल है, ये जो मैं कर रहा हूं, बोल रहा हूं, क्यों बोल रहा हूं? मेरे सामने तुम्हारे नाम आते हैं, निखिल आया हुआ है, रूपाक्षी आया है, ललिता आया है, तो मैं भी तुम्हारे सपने देखता हूं। निखिल को ये बनाऊंगा, रूपाक्षी को ये बनाऊंगा, ललिता को ये बनाऊंगा, मेरे, मैं भी सपने देखता रहता हूं। तो मां किसको कहते हैं? शरीर से व्यक्ति पुरुष हो सकता है, परंतु हृदय से मत कह देना। जिसकी ममता बड़ी है वो ही मां है, जिसके अंदर ममता काम करती है वो ही मां है। और याद रखना, मां वो चीज है कि जिसके आंचल में जाकर के, जिसकी गोद में बैठ करके आप अपने सारे दुख मिटा सकते हैं, वो ही मां है।
हाँ, नामदेव जी बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, मां बहुत छोटी चीज नहीं होती है। अगर धरती का भी आधार है, दुनिया में जो कुछ भी है वो सब मां है। मां से ही सबकी उत्पत्ति है, मां से बढ़कर के कुछ भी नहीं है। गायत्री भी मां है, दुर्गा भी मां है, काली भी मां है, धरती भी मां है। जो आपको ममता दे और ममता से आपकी पीड़ा को हर ले, वो मां है। उस भाव को नहीं जगाना क्या? मां को खाओगे क्या? मां खाने की चीज है। अपनी अंदर की ममता को जगाइए, अपनी अंदर की ममता को जगाइए, सब ठीक होता चला जाएगा। भगवान के अनुदान तो बेर पर भी बरसते हैं तो आम पर भी बरसते हैं। भगवान तो एक ही है, उसके अनुदान सब पर बरसते हैं, परंतु उन्हीं अनुदानों से बेर कांटे पैदा कर लेता है। आप वो नहीं पैदा करेंगे। ममत्व को, अपनत्व को, इसको जगाएं, इसको जगाएं। मैं तो मानता हूं मेरा गुरु मेरा भगवान है, मेरा गुरु मेरा भगवान है। सच बताओ, अगर आज मेरी जिंदगी से मेरे गुरु को निकाल लो तो मैं क्या हूं? आज जो भी कुछ मैं हूं मेरे गुरु के कारण मैं हूं। मेरी शक्ति अपनी निजी शक्ति नहीं है। मेरे शरीर में जो शक्ति काम कर रही है, मेरे मन में जो शक्ति काम कर रही है, मेरी बुद्धि में जो शक्ति काम कर रही है, वो मेरा गुरु काम कर रहा है। अपने आप को समर्पण करके, अपने आप को दे करके तो देखो, आपको क्या से क्या बना देगा, आपको क्या से क्या बना देगा। गुरु की महिमा को हम समझ नहीं रहे हैं।
गु माने बुराई, रू माने प्रकाश। बुराई मेरी और प्रकाश गुरु का। गुरु के प्रकाश से मेरी बुराई मिटती है। मेरे गुरु से बढ़कर के मेरी माँ कोई नहीं है। भावना से लिपट जाओ। अरे शरीर से नहीं कह रहा हूँ, भावना से अपने गुरु से लिपट जाओ। जितनी भावना गुरु से लिपट जाएगी, याद रखना, जो बोल रहा हूँ उसको याद रखना। अणुव्रत की बात कर रहा हूँ, अणुव्रत की बात कर रहा हूँ। बच्चों, काम तुम्ही से चलेगा, काम सारा तुम्ही से चलेगा। जब गायत्री मंत्र का जप करते हो तो वो गायत्री माँ का जप है। एक सूरज है, एक सूरज की ताकत है, सूरज की ताकत ही माँ है, उसी को गायत्री माता कहते हैं। जरा लिपटिए, जब आप गायत्री मंत्र बोल रहे हैं तो वो जो आपके अंदर से कंपन विचारधारा निकल करके जाती है वो सूरज पर जाती है। जरा आप भेजिए। और एक नियम और भी है संसार का, जो बोता है वो काटता है, जो करता है वो पाता है, जो जैसा करता है वैसा पाता है। ये भी सृष्टि का नियम है, ये भी सृष्टि का नियम है। तो हम वो ना करें जिसको हम पाना चाहते हैं। अरे जिम्मेदार बनिए, अपनी अंतरात्मा का जिम्मेदार बनिए। गुरु की जिम्मेदारी लो, गुरु की जिम्मेदारी लो, अपने ऊपर लो। गुरु आपको क्या से क्या बना देगा आप सोच भी नहीं सकेंगे। दुनिया का इतिहास मैंने अभी कहा है, कुछ ही देर पहले मैंने कहा था, देवताओं के अनुग्रह बरसते हैं, अनुदान मिलते हैं, आशीर्वाद मिलते हैं, तो वो व्यक्ति को कुछ से कुछ बना देते हैं। व्यक्ति केवल केवल अपने शरीर को, अपने दुखों को, बस इन्हीं को सब कुछ माने हुए है। ये तो छाया है, ये तो हमारे, अच्छा बताओ, किसी को दुख मिल रहा है तो उसके कर्मों से नहीं मिल रहा। याद रखना, कर्मों का निर्माण भी किया जाता है, कर्म काटे भी जाते हैं, कर्म मिटाए भी जाते हैं।
करने वाला कर जाता है पर मिटा और काट नहीं पाता है, भोगना पड़ता है। हम सब क्या कर रहे हैं? अपने कर्मों को ही तो भोग रहे हैं। जो दुख सुख हमें मिल रहे हैं हमारे कर्मों से ही तो मिल रहे हैं। गुरु की कृपा गुरु से बड़ी होती है। गुरु की कृपा गुरु से बड़ी होती है। जिसके, जिसको गुरु की कृपा मिल गई उसका उद्धार हो जाएगा। और दोबारा से बोल रहा हूं, कृपा को केवल सेवा भाव से ही पाया जा सकता है। कृपा किसी की भी लेनी हो तो सेवा भाव से ही उसको पाया जा सकता है। और कर्म का ही महत्व है दुनिया में, कर्म का ही महत्व है दुनिया में। जो करेगा वो पाएगा, सिद्धांत है, उसको कोई नहीं रोक सकता। जो करेगा वो पाएगा। अगर पाना, जो भी पाना चाहते हो, अंदर से देखो मैं क्या पाना चाहता हूं, तो उस क्षेत्र में मुझे कर्म करना पड़ेगा, परंतु ईमानदार होकर के, ईमानदार होकर के कर्म करना पड़ेगा। वो ही कर्म करना पड़ेगा जो मैं पाना चाहता हूं। इंतजार करना पड़ेगा, बीज बोया जाएगा, इंतजार फसल का आने का किया जाएगा। अरे खेती बोई जाती है तो उसकी फसल भी पैदा होकर के आती है। अभी चाहिए तो गुरु का अनुदान लेना पड़ेगा, गुरु से अनुदान लेना पड़ेगा। खैर समय ज्यादा हो रहा है, कल फिर समझाऊंगा। अनुव्रत लेने हैं, कल फिर समझाऊंगा। आज केवल इतना निवेदन कर रहा हूं। सामने ये शिवचंद शुक्ला है, ये काफी मैं देख भी रहा हूं, मेहनत कर रहे हैं, ईमानदारी से कर रहे हैं और काफी व्यक्तियों को जोड़ने का इन्होंने संकल्प भी लिया है। गुरुदेव के अनुदान आपको निश्चित रूप से मिलेंगे, गायत्री मां की सहायताएं आपको निश्चित रूप से मिलेंगी, करें। परंतु आज सबसे प्रार्थना कर रहा हूं इस बच्चे का, शिवचंद शुक्ला का, जबरदस्ती एक केस इसके ऊपर बन गया है, उस बात को भी मैं समझ रहा हूं। और बेटा, भगवान तेरे साथ न्याय करेगा। भगवान सत्य पर चलता है, देवताओं के अनुदान मिलते हैं। अपने आप ईमानदारी से सोचना, अपनी अंतरात्मा से पूछना, सच्चाई कहां है। अगर आप सच के रास्ते पर चल रहे हैं तो अनुदान मिलेंगे ही मिलेंगे, कोई रोक नहीं सकता। कोई कुछ नहीं करता है, मैं भी कुछ नहीं करता हूं। जो कुछ तुमने बोया है वो काटना पड़ेगा। अनुदान देवताओं के, मां गायत्री के, गुरु के आपको मिलेंगे ही मिलेंगे। निश्चिंत होकर के जाइए। और सबसे प्रार्थना की जा रही है, ये अपने जीवन में सफल हों, ये अपने जीवन में सफल हों। <clears throat> अब ये ग्रुप बिल्कुल सच्चाई पर चल रहा है। मैं मानता हूं सच पर चलना बहुत आसान नहीं होता है। कल मेरी बाबा राम तिवारी से बात हो रही थी, उन्होंने बहुत अच्छा कहा। ये कह रहे एक व्यक्ति रोज जोड़ा जाए। बाबा राम ने कहा आठ दिन में एक व्यक्ति जोड़ा जाए। मैं तैयार हूं, आठ दिन में एक व्यक्ति जोड़िए। एक सप्ताह में एक व्यक्ति भी जुड़ा और ये चौबीस पच्चीस व्यक्ति हैं तो एक सप्ताह में कितने सारे जुड़ जाएंगे। इस यात्रा को आगे बढ़ाइए, ये महायज्ञ की यात्रा है। गुप्ता जी भी लिख रहे हैं इस बात को। ये महायज्ञ है, इससे बड़ा कोई यज्ञ नहीं है जिसमें आकर के बंदर भालुओं की तरह से, राम के बंदर भालुओं की तरह से कूदते चले जाएं सत्य के मार्ग पर। ये बहुत बड़ा एक अभियान हो जाएगा। बेटा आप जाइए, अपनी मंजिल पर जाना पड़ेगा, आपको जाना ही पड़ेगा, इसलिए जाइए, सफलता गुरुदेव की कृपा से आपको मिलेगी। आज की बात को यहीं संपन्न कर रहा हूं, कल फिर समझाऊंगा इसी विषय को, क्योंकि अणुव्रत पर आपको तैयारी की जा रही है, खेत को तैयार किया जा रहा है। छब्बीस तारीख को बीजारोपण किया जाएगा, बीजारोपण किया जाएगा। और मेरे बच्चों, बच्चे मुंह भर करके कह रहा हूं, कर लो जितना कर सकते हो कर लो, ये पुण्य की खेती है, कर लो। आज की बात समाप्त, कल फिर बात करेंगे। ओम शांति ही शांति ही शांति।